देखिए इससे साउंड भी प्रोड्यूस हो सकता है।
Hello and welcome to Xperimenter X. So आज की वीडियो में हम बनाएंगे musical Tesla coil. So musical Tesla coil बनाने से पहले सिंपलेस्ट Tesla coil के बारे में जानते हैं। सो गाइस, Tesla coil को स्लेयर एक्साइटर सर्किट भी कहते हैं। यह लगभग आज से 130 साल पहले 1891 में world's most underrated inventor Nikola Tesla ने बनाया था। अंडररेटेड इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आपको यह भी नहीं पता होगा कि आपके घर में जो एसी इलेक्ट्रिसिटी आता है वह इन्होंने ही डिस्कवर किया था, जिसकी वजह से बिजली बहुत ही सस्ती हुई और आज हर कोई इसे यूज़ कर सकता है। इनका बनाया हुआ Tesla coil बहुत ही सिंपल लेकिन बहुत ही Versatile है। सो गाइस, बेसिकली जो Tesla coil है वो high frequency and high voltage alternating current generate करता है और हाई फ्रीक्वेंसी हाई वोल्टेज की वजह से यह प्लाज्मा आर्क भी जनरेट करता है। इसके अलावा यह स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड भी जनरेट करता है और जो आपके घर में पुरानी टीवी थी उसमें भी Tesla coil use होता था, जो इंडक्शन कुकटॉप है उसमें भी Tesla coil use होता है। और जिस वायरलेस चार्जिंग टेक्नोलॉजी को हम बहुत ही कूल एंड मॉडर्न समझते हैं वो भी Nikola Tesla ने 120 साल पहले ही बनाया था। Tesla coil से हम बहुत ही ज़्यादा वोल्टेज 1 मिलियन volt lightning भी क्रिएट कर सकते हैं। आज जो हम रेडियो सिग्नल्स की वजह से मोबाइल फ़ोन से बात कर सकते हैं, तो Tesla coil radio signals भी प्रोड्यूस कर सकता है। इसके अलावा Tesla coil म्यूजिक भी जनरेट करता है। आपकी गाड़ी में जो स्पार्क प्लग है उसमें भी Tesla coil use होता है और Tesla coil wireless electricity transmission के लिए भी यूज कर सकते हैं। ये सबसे सिंपलेस्ट Tesla coil है। बेसिक चार चीज़ चाहिए आपको ये Tesla coil बनाने के लिए। आज की वीडियो में मैं इसके बारे में बात नहीं करूंगा। आज की वीडियो में हम बनाएंगे म्यूजिकल Tesla coil. तो चलिए म्यूजिकल Tesla coil बनाते हैं। और फिर अब यहाँ पे हम मॉसफेट ट्रांजिस्टर यूज़ कर रहे हैं। जो मॉसफेट ट्रांजिस्टर है ये Tesla coil को ऑडियो जैक से कनेक्ट करता है और इसका काम क्या है कि जो भी आपको साउंड का सिग्नल आ रहा है उसके एम्पलीट्यूड को, उसके फ्रीक्वेंसी को Tesla coil के एम्पलीट्यूड और फ्रीक्वेंसी से मैच करता है, जिसकी वजह से साउंड प्रोड्यूस होता है और वोल्टेज आर्क है वो भी चेंज होता रहता है।
So guys, Tesla coil finally ready है और इसको बनाने में थोड़ा टाइम लग गया, 15 मिनट लग गए इसको बनाने में। सो चलिए इसको टेस्ट करके देखते हैं कि कैसे काम करता है। Tesla coil हमारा फाइनली रेडी है और हमने यहाँ पे एक फैन मॉड्यूल लगाया है। फैन मॉड्यूल इसलिए लगाया है क्योंकि बहुत ज़्यादा हीट हो जाता है। गाइस आप देख सकते हैं ये काम कर रहा है, हाई वोल्टेज आर्क भी ये क्रिएट कर रहा है। सो गाइस वैसे तो ये आर्क बहुत हाई वोल्टेज है, 30-40 थाउजेंड है, आपको करंट नहीं लगेगा, बट इससे आपकी उंगली जल सकती है। ये दिखाने के लिए मैं आपको दिखाता हूँ। सो बहुत सावधान रहना है। अब देखते हैं कि क्या ये म्यूजिक भी जनरेट कर सकता है। तो चलिए ऑडियो जैक कनेक्ट करते हैं। ऑडियो जैक कनेक्ट हो गया है और गाना बजाते हैं। गाइस देखिए आवाज़ यहीं से आ रही है और जैसे आवाज़ आ रही है, जो ये प्लाज्मा आर्क है इसकी जो लेंथ है ये भी कम ज़्यादा हो रही है। सो इसको बंद करता हूँ तो आवाज़ नहीं आएगी। प्लस अगर इस आर्क को मैं हटा देता हूँ तब भी आवाज़ नहीं आएगी, या मैं अगर इसको पकड़ लेता हूँ तो भी आवाज़ नहीं आएगा। सो गाइस ये जो इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पे प्रोड्यूस हो रहा है उस आर्क की वजह से ही साउंड प्रोड्यूस हो रहा है।
चलिए जानते हैं कि ये काम कैसे करता है। सो जो ये डीसी करंट यहाँ से मिल रहा है, सो बीजेटी ट्रांजिस्टर, ये बीजेटी ट्रांजिस्टर है। बीजेटी ट्रांजिस्टर का काम है डीसी करंट को हाई फ्रीक्वेंसी एसी करंट में जनरेट करना। और ये जो कॉइल है, this is the primary coil. Primary coil में high frequency AC current generate हो रहा है and then this is secondary coil. So ये 1 टर्न है। अगर यहाँ पे प्राइमरी कॉइल में 100 वोल्ट जनरेट हो रहा है और ये 350, यहाँ इसमें 350 टर्न्स हैं, सो ये 35,000 volt जनरेट करेगा, जो कि बहुत हाई करंट है। आपको आपके दिमाग में एक क्वेश्चन होगा कि 240 वोल्ट करंट इतना हार्मफुल होता है। वो हार्मफुल इसलिए होता है क्योंकि वो 240 वोल्ट के साथ साथ उसके अंदर जो करंट होता है वो भी काफ़ी हाई होता है, प्लस जो उसकी फ्रीक्वेंसी होती है वो काफ़ी कम होती है, that is 50 hertz. 50 hertz में करंट आता है, सो 50 हर्ट्ज में आपको इलेक्ट्रिक शॉक लगता है। बट अगर कोई भी इलेक्ट्रिक करंट है उसकी फ्रीक्वेंसी 700 हर्ट्ज से ऊपर है तो आपको इलेक्ट्रिक शॉक नहीं लगेगा। This is the beauty of this coil. इस कॉइल का जो अभी प्राइमरी फंक्शन है वो यहाँ पे आग जनरेट कर रहा है। Basically this is high frequency high voltage AC arc and at the same time ये एक स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड भी जनरेट कर रहा है। ये काफ़ी शार्प पॉइंट है और शार्प एक्शन पॉइंट से कोरोना डिस्चार्ज होता है। सो इस कोरोना डिस्चार्ज को रोकने के लिए हम यहाँ पे इसकी शार्पनेस को कम करेंगे। और सो गाइज ये यूएफओ जैसी चीज़ है, कोई इसमें इसका कोई इलेक्ट्रिकल वर्क नहीं है। ये सिर्फ क्या काम करता है, जो इस पॉइंट चार्ज है, इस पॉइंट चार्ज को इस पूरे सरफेस पर डिस्ट्रीब्यूट करेगा, जिससे सिर्फ ये आपको स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ्लक्स देगा। और जो अभी तक प्लाज्मा जनरेट हो रहा था अब वो प्लाज्मा जनरेट नहीं होगा, क्योंकि प्लाज्मा हमेशा किसी शार्प पॉइंट से जनरेट होता है। तो इस शार्प पॉइंट हम हटा देते हैं।
और एक और मैजिक देखिए, जब यहाँ पे मैं कोई भी छोटा बल्ब ले जाता हूँ, सो वायरलेसली ये किसी भी बल्ब को जला रहा है। ये लैम्प है और ये लैम्प भी वायरलेसली जल रहा है। तो गाइज वीडियो आपको अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए।